वैश्विक महामारी कोरोना से निपटने के लिए युवा कांग्रेस अहम भूमिका निभाएगी। इसके लिए सदर बिलासपुर विधानसभा क्षेत्र को सैनिटाइज करने का निर्णय लिया गया है, जिसके तहत प्रत्येक पंचायत के जनप्रतिनिधि और नगर परिषद के सभी 11 वार्डों में जनप्रतिनिधियों को सैनिटाइजर उपलब्ध करवाए जाएँगे। जनप्रतिनिधियों के सहयोग के लिए युवा क्लबों और युवा कांग्रेस कार्यकर्ताओं की भी सहभागिता सुनिश्चित की जाएगी। फिर दूसरे चरण में पंचायत व नगर परिषद एरिया में फेस मास्क वितरण का लक्ष्य तय किया गया है। कोविड महामारी से बचाव के साथ साथ जनता में सकारात्मक सोच पैदा करने के लिए जागरूकता की अलख भी जगाई जाएगी। ये खुलासा कहलूर रेस्तरा में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में युवा कांग्रेस के जिला अध्यक्ष आशीष ठाकुर ने किया है। उन्होंने बताया कि कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए युवा कांग्रेस राज्य सरकार और जिला प्रशासन का पूर्ण सहयोग करेगी। उन्होंने कोरोना के हर दिन बढ़ते मामलों पर चिंता प्रकट की और बताया कि बिलासपुर जिला में हर दिन औसतन 200 से 300 मरीज सामने आ रहे हैं। अभी जिला में कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 1700 तक पहुँच गया है। ऐसे में इस संकट की घड़ी में सभी राजनीतिक दलों को पार्टी से ऊपर उठकर जनता की सेवा करने के लिए एकजुटता दिखानी चाहिए। इसके साथ ही समाज सेवी संस्थाओं के सहयोग की भी आवश्यकता है। समाज सेवी संस्थाओं के पदाधिकारियों को वॉलंटियर्स के रूप में जन सेवा के लिए आगे कदम बढ़ाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जनता में इस समय सकारात्मक सोच पैदा करने की जरूरत है, तभी इस कोरोना महामारी से चल रही लड़ाई में जीत दर्ज की जा सकती है। आशीष ठाकुर के अनुसार विधानसभा क्षेत्र सदर में चवालीस ग्राम पंचायतें आती हैं और नगर परिषद के 11 वार्ड हैं। ऐसे में युवा कांग्रेस एक विशेष मुहिम शुरू करते हुए प्रत्येक पंचायत को सैनिटाइज करने में भूमिका निभाने के लिए जनप्रतिनिधियों को सैनिटाइजर उपलब्ध करवाएगी। जनप्रतिनिधियों के साथ युवा कांग्रेस कार्यकर्ता और युवा क्लबों की सहभागिता भी सुनिश्चित की जाएगी। उन्होंने बताया कि नगर परिषद एरिया के सभी पार्षदों के साथ मुलाकात कर सैनिटाइजेशन कार्यक्रम को सिरे चढ़ाया जाएगा। उन्होंने बताया कि निस्वार्थ भाव से ये कार्य करने का दृढ़ संकल्प लेते हुए युवा कांग्रेस ने इस महामारी से लड़ने की ठानी है, जिसके तहत जिला प्रशासन का भी सहयोग किया जाएगा। उन्होंने जिलाधीश रोहित जम्वाल द्वारा कोरोना से लड़ने के लिए किए गए व्यापक प्रबंधों की तारीफ की और कहा कि प्रशासन बेहतर ढंग से काम कर रहा है और एडवांस में तैयारियाँ की गई हैं ताकि मरीजों को किसी भी प्रकार की परेशानी आड़े न आए। इस मौके पर आशीष ठाकुर के साथ अंकुश ठाकुर, वीरेंद्र संधू और नरेश ठाकुर इत्यादि भी मौजूद रहे। सदर बिलासपुर विधानसभा क्षेत्र में जल्द ही सैनिटाइजेशन कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है, जिसके तहत सभी चवालीस ग्राम पंचायतों और 11 वार्डों में विभाजित नगर परिषद एरिया को सैनिटाइज किया जाएगा। जनप्रतिनिधियों को सैनिटाइजर उपलब्ध करवाए जाएँगे और उनके सहयोग के लिए युवा क्लबों और युवा कांग्रेस कार्यकर्ताओं की सहभागिता भी सुनिश्चित की जाएगी। दूसरे चरण में मास्क वितरण कार्यक्रम चलाया जाएगा।
बिलासपुर युवा कांग्रेस सदर विधानसभा क्षेत्र की चौवाली पंचायतों और साथ के साथ नगर परिषद के एरिया में जाकर वहां के जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, उनके सहयोग से वहां पर सैनिटाइजेशन का बीड़ा उठाया है। जितने जनप्रतिनिधि हैं, उनको युवा कांग्रेस अपनी तरफ से सैनिटाइजर उपलब्ध करवाएगी और वहां के युवक मंडलों और युवा साथियों के साथ मिलकर वहां पर सैनिटाइजेशन का कार्य पहले चरण में पूरा किया जाएगा। उसके बाद द्वितीय चरण के अंदर सदर विधानसभा क्षेत्र के अंदर मास्क वितरण का कार्य जनप्रतिनिधियों के माध्यम से होगा। इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद।